Sidharth और Shehnaaz के प्यार का अटूट रिश्ता जो हम सब ने देखा है और ये रिश्ता हमेशा ही अटूट रहेगा, हमेशा ज़िंदा रहेगा और ये प्यार अमर प्रेम है जो कि हमेशा रहेगा, हम सब फैंस के दिलों में हमेशा रहेगा और Sidnaaz का नाम हमेशा ज़िंदा रहेगा, सिद्धार्थ हमारे दिलों में हमेशा ज़िंदा रहेगा। Sidnaaz का जैसे अटूट प्यार है, वही अटूट प्यार Shehnaaz का सिद्धार्थ की फैमिली से भी है। तो किस तरह से इस अटूट प्यार को निभा रही हैं Shehnaaz, वही मैं आपको अपनी इस video में बताऊंगी। तो उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए। तो गाइस, सिद्धार्थ और Shehnaaz हमेशा से ही साथ रहे हैं, बिग बॉस 13 के बाद से ही Shehnaaz सिद्धार्थ के साथ रही हैं, उन्हीं के घर में रही हैं। और एमएसके के टाइम भी जब वीकेंड्स पर Shehnaaz बाहर आती थी घर के, तो वो वक्त सिद्धार्थ के साथ ही बिताती थी। ये सब बातें अब साफ-साफ सामने आ चुकी हैं। तो Shehnaaz और सिद्धार्थ का जो रिश्ता है उसे किसी टैग की ज़रूरत नहीं। सिद्धार्थ ने इसे कभी कोई टैग दिया नहीं, लेकिन ये रिश्ता कितना प्योर है और फैमिलीज़ के लिए भी ये कितना ज़्यादा स्ट्रांग रिश्ता है, ये बातें हमेशा ही सामने आती रहती हैं। सिद्धार्थ की फैमिली के साथ, सिद्धार्थ की मम्मी रीटा आंटी के साथ Shehnaaz का जो बॉन्ड है वो बहुत बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। अब यहाँ पर एक तस्वीर ये बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी पहले कि Shehnaaz जिस सलवार सूट में है वो सलवार सूट है सिद्धार्थ की मम्मी का। तो गाइज़, ये चीज़ें क्या दिखाता है कि ये कितना ज़्यादा गहरा रिश्ता बन चुका है। Shehnaaz किस तरह से सिद्धार्थ के साथ रिश्ते में बंध चुकी है, चाहे उस रिश्ते को कोई नाम मिला हो या ना मिला हो, चाहे उस रिश्ते को कोई टैग दिया गया हो या ना दिया गया हो, खुद ऊपर वाले ने इस जोड़ी को बनाया है, इस रिश्ते को बनाया है, तो अब इसे किसी टैग की या नाम की ज़रूरत है ही नहीं। अब ये साड़ी वाला लुक Shehnaaz का, जो कि पिछले लॉकडाउन में बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था, फैंस ने इसे बहुत ज़्यादा पसंद किया था। तो गाइज़, अब एक पिक्चर और वायरल हो रही है नीतू दी की, जो कि सिद्धार्थ की सिस्टर है, जिन्हें आपने बिग बॉस के प्रीमियर पे भी देखा होगा और फिनाले में भी देखा होगा। तो उनका भी ये साड़ी वाला लुक सामने आ रहा है और ये वही साड़ी है गाइस जो Shehnaaz ने पहनी थी। अब Shehnaaz शेयर करती हैं सिद्धार्थ की सिस्टर के साथ कपड़ों को, मम्मी के साथ कपड़ों को, तो ये बात बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है यार। किसी लड़के की फैमिली के साथ हम इस तरीके से प्यार से रहते हैं तो मतलब रिश्ता बहुत ज़्यादा ख़ास है, उस रिश्ते की कुछ अलग ही बात है। तो क्या बात अलग है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आप सब कुछ समझ सकते हैं, क्योंकि कई बार शब्दों से ज़्यादा जज्बातों की ज़रूरत होती है किसी भी चीज़ को समझने के लिए। तो यहाँ पर नीतू दी की ये पिक्चर सामने आई है, जो कि उनकी एक फ्रेंड ने शेयर की है, नीतू दी ने शेयर नहीं की है, उनकी एक फ्रेंड ने पोस्ट किया है इस पिक्चर को। और जब से ये पिक्चर सामने आई है तो फैंस बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रहे हैं, कहीं ना कहीं दुखी हो रहे हैं, इमोशनल तो हो ही रहे हैं।
लेकिन उन्हें खुशी भी हो रही है कि Shehnaaz मुंबई में अकेली नहीं है Sidharth के जाने के बाद। Sidharth की पूरी फैमिली है Shehnaaz के साथ, जो उन्हें संभालती है, उन्हें प्यार दे रही है, उन्हें सपोर्ट कर रही है। तो Sidharth अब Shehnaaz में ही है, सिड अब नाज में ही है और हम सब के लिए SidNaaz अब Shehnaaz ही है। वेल गाइज, आपको ये सब जानकर कैसा लगा comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरी video अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच पाएंगी जल्द से जल्द। Thanks for watching.